हेलो, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इतिहास academy में। और दोस्तों आज हम एक और महत्वपूर्ण क्लास को लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी जो है एप्लीकेशन पर आधुनिक भारत का इतिहास चल रहा है और आधुनिक भारत के अंदर जो टॉपिक चल रहा है वो पंजाब का ही टॉपिक चल रहा है, महाराजा रणजीत सिंह का। तो जो मुझे चीज़ें इंपॉर्टेंट लगती है, महत्वपूर्ण लगती है, वह मैं आप सभी के लिए यूट्यूब पर ले आता हूँ। जी हाँ दोस्तों, अमृतसर की संधि के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। और आखिरकार अमृतसर की संधि के बारे में एक सैनिक ने ऐसा क्यों कहा कि आज रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई है? अमृतसर की संधि के बारे में यह कथन क्यों कहा गया? आखिरकार अमृतसर की संधि की ऐसी क्या शर्तें थी जिस वजह से यह कथन कहा गया था? ठीक है, सारी बात करेंगे दोस्तों। महाराजा रणजीत सिंह, महाराजा रणजीत सिंह जो है धीरे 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 अपना प्रसार कर रहे होते हैं, क्षेत्र विस्तार कर रहे होते हैं। ठीक है, और जैसे ही अमृतसर की संधि होती है तो महाराणा महाराजा रणजीत सिंह जो है उनका जो पूर्वी विस्तार है वह एक प्रकार से बैन हो जाता है। देखते हैं दोस्तों आखिरकार ऐसा क्यों होता है। देखिए, आप सभी को पहले एक मैं मैप दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको ये मैप स्पष्ट शायद नहीं दिख रहा हो, थोड़ा धुंधला है। मैं इसको आउटलाइन करके आपको स्पष्ट दिखाने का प्रयास करता हूँ। देखिए देखिए दोस्तों, ये जो मैप है ये दोस्तों पंजाब का मैप है उस समय का, महाराजा रणजीत सिंह के समय का पंजाब का नक्शा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है साथियों, यहाँ पर आपको एक नदी दिखाई देगी, इसका नाम है सतलुज। अब आपको दिखाई देगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको एक जगह दिखाई दे रही है लाहौर। क्यों समझते जाना क्योंकि ये एग्जाम में भी पूछे जाते हैं प्रश्न, लाहौर। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको एक जगह दिखाई दे रही है, ये है क्या? अमृतसर। जिन जिन जगहों का नाम ले रहा हूं वह जगह सारी ही महत्वपूर्ण है आज की क्लास के लिए। इसके अलावा देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर देखिए फिरोजपुर है, मलेरकोटला है, फरीदकोट है। ठीक है, ये तीन जगह हैं। ठीक है, फिरोजपुर, मलेरकोटला और फरीदकोट, ये तीन जगह हैं और है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात है सत्रह सौ अठानवे की। सुनिए आराम से, सत्रह सौ अठानवे के अंदर एक व्यक्ति अफगानिस्तान का शासक जिसका नाम होता है दोस्तों जमान शाह। जमान शाह, जमान शाह जो है वह अहमद शाह अब्दाली का पौत्र होता है। ठीक है, पौत्र, पोता। जमान शाह जो है दोस्तों यह पंजाब पर क्या करता है? आक्रमण करता है। पंजाब पर इसने क्या किया? आक्रमण। कब किया दोस्तों? इसने आक्रमण किया 1798 के अंदर। आक्रमण कर कर जब यह वापस लौट रहा होता है अफगानिस्तान की तरफ, तब इसकी जो कुछ तोपें होती है, इसकी तोपें जो है, तोपें नदी में फंस जाती है।
अब दोस्तों कुछ इतिहासकार जो है वह मानते हैं कि ये नदी जो है यह चेनाब नदी थी, और कुछ इतिहासकार जैसे कि विद्यासागर सूरी जैसे इतिहासकार जो है वह मानते हैं कि ये जो नदी थी ये झेलम नदी थी। तो झेलम या चिनाब नदी इतिहासकारों में विवाद रहता है, ठीक है। तो आप मानकर चल, आप मान सकते हैं कि जमान शाह की जो तोपें थी वह झेलम या चिनाब नदी में फंस जाती है। तो दोस्तों उसके पश्चात जो महाराजा रणजीत सिंह है वह क्या करते हैं, इन तोपों को निकलवा कर पुनः जमान शाह के पास भेज देते हैं। जमान शाह की तोपें फंस जाती है तो महाराजा रणजीत सिंह इन तोपों को निकलवाकर पुनः जमान शाह के पास भेज देते हैं। अब जमान शाह खुश होते हैं और वह जो है रणजीत सिंह को लाहौर का सूबेदार नियुक्त करते हैं। दोस्तों मैं एक कड़ी बनाने का प्रयास कर रहा हूं, फिर हम अमृतसर की संधि पर आएंगे। तो इस प्रकार 1799 ईस्वी के अंदर रणजीत सिंह जो है, रणजीत सिंह लाहौर में प्रवेश करते हैं, लाहौर में प्रवेश करते हैं, ठीक है। अब देखो दोस्तों, यहां पर पंजाब की राजनीतिक राजधानी क्या थी? लाहौर थी। और पंजाब की धार्मिक राजधानी क्या थी दोस्तों? धार्मिक राजधानी थी अमृतसर, ठीक है। और ये राजनीतिक है ना, तो धार्मिक राजधानी अमृतसर थी। और साथियों 1802 या 1805 में अमृतसर पर भी जो है रणजीत सिंह क्या कर लेते हैं, अधिकार कर लेते हैं, ठीक है। 1802 या 1805 में क्यों बोल रहा हूं साथियों, अभी रुकिए। 1802 या 1805, 1802 दोस्तों कुछ इतिहासकारों का मानना है कि अमृतसर पर रणजीत सिंह ने 1802 में अधिकार किया था। वहीं जो समकालीन इतिहासकार हैं वे मानते हैं कि 1805 में रणजीत सिंह ने अमृतसर पर अधिकार किया था, ठीक है। कुछ इतिहासकार तो ऐसा भी लिखते हैं कि महाराजा रणजीत सिंह ने 1802 में अमृतसर पर अधिकार किया, जो कि वास्तविक नहीं है, यानी कि वे भी कह रहे हैं कि 1802 वास्तविक नहीं है। तो दोस्तों दो दिमाग में रखना, 1802 या 1805, ठीक है। अगर क्रम से क्वेश्चन आए कि लाहौर पर 1799, उसके बाद अमृतसर पर, तो दोस्तों याद रखना 1802 या 1805 में से ही एक होगा, ठीक है। चलिए, तो अमृतसर पर अधिकार हो गया। और इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर 1808 के आसपास जो है फरीदकोट, मलेरकोटला और ये जो है फिरोजपुर, इन पर भी जो है अधिकार कर लेते हैं कौन, रणजीत सिंह। अब दोस्तों रणजीत सिंह जब इन क्षेत्रों पर अधिकार करते हैं तो धीरे-धीरे आप ये देख रहे हैं कि रणजीत सिंह जो है पूर्व की तरफ अपना क्या कर रहे हैं, प्रसार कर रहे हैं।
यानी कि पूर्व की तरफ बढ़ रहे हैं आगे, ठीक है। अंबाला पर भी अधिकार कर लेते हैं वह, ठीक है, अंबाला पर भी अधिकार कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से पूर्व की तरफ अगर हम देखें तो उत्तर पश्चिम में देखें दोस्तों, अगर हम भारत का नक्शा देखें, अगर हम इस प्रकार से एक छोटा सा मैं नक्शा बनाऊं दोस्तों, है ना, पूरा तो नहीं बना रहा, चलो बना ही देते हैं जैसा बनता है। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हम देख सकते हैं, अगर ये उस समय का अगर हम पंजाब देखें, लाहौर भी इसमें शामिल है सब, तो इस प्रकार से धीरे धीरे पूर्व की तरफ जो है प्रसार हो रहा है रणजीत सिंह का, ठीक है, जो कि ब्रिटिशर्स के लिए, है ना, अंग्रेजों के लिए एक प्रकार से खतरा भी साबित हो सकता था। हालांकि रणजीत सिंह जो है वह अंग्रेजों से उलझना नहीं चाहते थे, है ना। इस प्रकार से जब रणजीत सिंह अपना प्रसार कर रहे थे तो यहाँ पर जो है दोस्तों फिर 1809 में एक संधि होती है अंग्रेजों और रणजीत सिंह के बीच में, ठीक है। आइए देखते हैं। 25 अप्रैल 1809 को रणजीत सिंह ने गवर्नर जनरल मिंटो, मिंटो के एक दूत होते हैं जिसका नाम होता है चार्ल्स मैटकॉफ से अमृतसर की संधि की। जो मिंटो है गवर्नर जनरल, वह चार्ल्स मैटकॉफ को भेजते हैं। क्यों भेजते हैं? रणजीत सिंह के पूर्वी प्रसार को रोकने के लिए, ठीक है। मिंटो से क्या किया, चार्ल्स मिंटो के दूत Charles Metcalfe, governor general Minto के दूत चार्ल्स मैटकॉफ से अमृतसर की संधि कर ली। किसने? रणजीत सिंह ने। और देखिए दोस्तों, इसकी संधि की शर्तों के अंदर आप देखेंगे कि सतलज नदी को जो है वह दोनों राज्यों की सीमा रेखा स्वीकार कर लिया गया। यहाँ देखिए मैप में, जैसे कि दोस्तों ये मोटी मोटी लाइन में अगर यहाँ पर आपको हाईलाइट करूं सतलज नदी वाली, ठीक है, तो देखिए ये जो मोटी मोटी लाइन है, इस लाइन को जो है दोस्तों दोनों की सीमा रेखा है, अंग्रेजों और पंजाब, सीमा रेखा मान लिया जाता है। इसके अलावा रणजीत सिंह ने सतलज के पूर्व में अपने दावे छोड़ दिए, यानी कि देखिए दोस्तों रणजीत सिंह जो है फिरोजपुर है, फरीदकोट है, ठीक है, अंबाला जैसी जगहों पर जो कि सतलज के पूर्व में स्थित थे, यहां से अपना दावा उन्हें छोड़ना पड़ता है, ठीक है। और देखिए दोस्तों और क्या हुआ, रणजीत सिंह को सतलज के दूसरी तरफ उत्तर पश्चिम में विस्तार की छूट दी गई। यानी कि देखिए वापस मैप पर आते हैं, यानी कि अब जो है रणजीत सिंह जो है वह उत्तर और पश्चिम में, यानी कि पश्चिम दिशा में और उत्तर दिशा में अपना साम्राज्य विस्तार कर सकते हैं, और उन्होंने किया भी। कश्मीर पर अधिकार किया, ठीक है, पेशावर पर अधिकार किया, ठीक है दोस्तों, तो उन्होंने अपनी सीमा विस्तार किया भी, ठीक है, मुल्तान पर। तो पूर्वी विस्तार पर रोक लगा दी जाती है और उत्तरी और पश्चिमी विस्तार में छूट दे दी जाती है, ठीक है, यही जो है संधि के तहत हुआ था।
अंग्रेजों ने लुधियाना में अपनी सेना रखना भी तय किया। तो इस प्रकार दोस्तों 1809 की जो अमृतसर की संधि होती है, इस पर एक सिख सैनिक ने कहा था कि आज रणजीत सिंह की क्या हो चुकी है, मृत्यु हो चुकी है। क्योंकि दोस्तों रणजीत सिंह जो कि अपनी साम्राज्य विस्तार कर रहा था, अपनी सीमा का विस्तार कर रहा था, उसे अब अवरुद्ध कर दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा, ठीक है। उत्तर पश्चिम में साम्राज्य विस्तार करते हुए रणजीत सिंह ने देखिए दोस्तों मुल्तान पर 1818 में, कश्मीर पर 1819 में और पेशावर पर भी अधिकार किया। अब देखिए दोस्तों जानते हैं, आइए। मुल्तान 1818 में, दोस्तों ये तारीखें याद रखना, एग्जाम में पूछ ली जाए, क्रमशः सजाइए तो याद रखना, ठीक है। कश्मीर 1819 में, अब आप सभी को देखो कश्मीर पर 1819 में अधिकार करते हैं, मुल्तान पर 1818 में अधिकार करते हैं। अब दोस्तों पेशावर को लेके आप सभी के दिमाग में दो तारीखें चलती है, एक तो चलती है 1823 और एक दोस्तों 1834। आप कुछ बुक्स में देखेंगे तो 1823 मिलेगा, कुछ बुक्स में दोस्तों 1834 मिलेगा, ठीक है। देखिए रणजीत सिंह जो है वह पेशावर पर 1823 में ही अधिकार कर लेते हैं, समझिएगा, ठीक है, 1823 में ही अधिकार कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों पेशावर को विधिवत रूप से पंजाब साम्राज्य का या सिख साम्राज्य का जो हिस्सा बनाया जाता है वो बनाया जाता है दोस्तों 6 मई 1834 को हरि सिंह नलवा जो होते हैं उनकी विजय के साथ, ठीक है। तो 6 मई 1834 को विधिवत रूप से पेशावर को सिख साम्राज्य का हिस्सा बनाया जाता है। बाकी रणजीत सिंह द्वारा 1823 में ही जो है पेशावर पर अधिकार कर लिया जाता है। तो इस प्रकार से आप देखिए दोस्तों अमृतसर पर 1802 या 1805, इसमें दोस्तों विवाद है, ठीक है। लाहौर पर 1799 में सूबेदार नियुक्त हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों धार्मिक राजधानी अमृतसर और यहाँ पर एक प्रकार से राजनीतिक जो क्षेत्र है लाहौर पर अधिकार होने के पश्चात जो है अपनी सीमा विस्तार करते हैं। फिरोजपुर है, अंबाला है, इन जैसे इन क्षेत्रों पर अधिकार करते हैं। और 1809 में 25 अप्रैल 1809 में अमृतसर की संधि के तहत अपने सतलज नदी के पूर्व के दावों को जो है रणजीत सिंह को छोड़ना पड़ता है, ठीक है। और फिर जो है दोस्तों उत्तर पश्चिम में विस्तार करते हैं, 1819 में कश्मीर, 1823 और 34 में पेशावर, विधिवत रूप से 34 में, और 1818 में मुल्तान पर अधिकार हो जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसी वजह से जो है, इसी वजह से अमृतसर की जो संधि है उसके पश्चात एक जो सैनिक है वह क्या कहते हैं कि आज जो है रणजीत सिंह की क्या हो चुकी है, मृत्यु हो चुकी है, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए, तो ये जो है दोस्तों महत्वपूर्ण क्लास थी, है ना। आपसे अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाए अमृतसर की संधि के तहत, है ना, तो याद रखिएगा सतलज की पूर्वी सीमा, ना कि पश्चिमी सीमा, है ना। सतलज की पूर्वी सीमा पर विस्तार को अवरुद्ध किया। ऐसे पूछ लिया जाए कि पश्चिमी सीमा पे विस्तार अवरुद्ध किया तो वो गलत है, पूर्वी सीमा में विस्तार को क्या किया दोस्तों, अवरुद्ध कर दिया गया। याद रखिएगा ये बात महत्वपूर्ण है, ठीक है दोस्तों। और बाकी जो है दोस्तों हमारी एप्लीकेशन पर प्राचीन भारत का इतिहास जो है वह काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है। उसमें दोस्तों 90 से भी ज़्यादा क्लासें मैंने अपलोड कर दी है। और दोस्तों आधुनिक भारत का इतिहास अभी चल ही रहा है, अभी तो उस पर रणजीत सिंह वाला जो है दोस्तों चैप्टर हम पढ़ाएंगे अभी। तो कुल मिला के अगर आप चाहते हैं इतिहास में अपनी पकड़ मजबूत बनाना और दोस्तों अच्छे से इसी प्रकार से इतिहास को पढ़ना, तो आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि इतिहास की ये जड़ी बूटी वाली क्लास, देखिए दोस्तों नाम मत भूलना, ये एक प्रकार से जड़ी बूटी ही है, ठीक है। जड़ी बूटी वाली क्लास जो है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हुई होगी, ठीक है, और साबित होगी, डेफिनेटली होगी दोस्तों। जब प्रश्न आएंगे एग्जाम में तब आप देखिएगा, जो भी महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों ये छोटी सी क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।